आज हम सब लोग 26 पार्टियां बैंगलोर में यहाँ पे एकत्रित हुए यह दूसरी मीटिंग थी, पटना में 16 पार्टियां एकठी हुई थी तो यह अच्छी बात है कि कुन्बा बढ़ रहा है आज से 9 साल पहले इस देश के लोगों ने नरेंदर मोदी जी को भारी बहुमत दे के जिताया था इन 9 साल के अंदर उनके पास मौका था, वो देश के लिए बहुत कुछ कर सकते थे लेकिन इन 9 सालों में उन्होंने एक भी सेक्टर ऐसा नहीं है जिसमें हम कह सकें कि तरक्की हुई है हर सेक्टर को बरबाद करने में उनने कोई कसर नहीं छोड़ी आज देश में हर आदमी दुखी है युवा दुखी है, किसान दुखी है, मजदूर दुखी है, वेपारी दुखी है, इंडस्टिलिस दुखी है, ग्रहनी दुखी है ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो दुखी नहीं है तो आज ये 26 पार्टियां हम सब लोग अपने लिए एक अत्रित नहीं हुए हम देश को एक तरफ बचाना है जिस तरह से पूरे देश के अंदर नफरत फैलाई जा रही है उससे बचाना है और दूसरी तरफ एक नए भारत का सपना लेके हम सब लोगी कठे हुए हैं जिसमें हर युवा को रोजगार मिलना चाहिए हर गरीब बच्चे को अच्छी शिक् की करेगा